महाराष्ट्र के विपक्षी गठबंधन महाविकास अघाड़ी के बीच लोकसभा चुनाव के लिए सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हो गया है। महाराष्ट्र की 48 में से 21 सीटों पर शिवसेना उद्धव गुट, 17 सीटों पर कांग्रेस और 10 सीटों पर NCP शरद गुट अपने उम्मीदवार उतारेगी। मुंबई में मंगलवार को तीनों दलों की ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस सीट शेयरिंग के फॉर्मूले का ऐलान किया गया। MVA नेताओं के बीच मुंबई साउथ सेंट्रल, भिवंडी, सांगली और सतारा सीट को लेकर के भी सहमति बन गई है। इन सीटों पर तीनों के बीच विवाद की स्थिति बन गई थी। MVA में सीट शेयरिंग एक बड़ा मुद्दा रहा है। कई बैठक होने के बाद भी पार्टियां ये तय नहीं कर पाई थीं कि किसके पास कितनी सीट जाएंगी। इसी बीच 27 मार्च को शिवसेना ने 17 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की थी। इसमें मुंबई उत्तर पश्चिम से अमोल कीर्तिकर को टिकट दिया गया। अमोल को संजय राउत का करीबी बताया जाता है। इसके बाद 3 अप्रैल को चार और प्रत्याशियों के नाम तय किए गए थे। अमोल को टिकट का कांग्रेस पार्टी छोड़ने वाले संजय निरुपम ने विरोध किया था। Bureau report, Dainik Bhaskar.